आइए प्रश्न अठहत्तर देखते हैं। प्रश्न अठहत्तर देखने से पहले हम अपस्फीति को समझ लेते हैं। अपस्फीति या डिफ्लेशन क्या होता है? आपने तीन शब्द बहुत सुने होंगे, inflation, disinflation and deflation. Inflation होता है मुद्रास्फीति, अर्थात सामान्य तरीके से वस्तुओं की कीमतों में वृद्धि या महँगाई में वृद्धि। इसका उल्टा होता है डिफ्लेशन, जिसे अपस्फीति बोलते हैं। इसमें मुद्रास्फीति ज़ीरो के नीचे आ जाती है, अर्थात निगेटिव मुद्रास्फीति होती है और वस्तुओं की कीमतें अत्यधिक कम हो जाती हैं। डिसइन्फ्लेशन या अवस्फीति जो होती है वह इन्फ्लेशन को धीरे धीरे घटते हुए क्रम में बताती है। तो अपस्फीति से निपटने के लिए अर्थात वस्तु की कीमतों वस्तु की कीमतों में अत्यधिक कमी आने के कारण क्या हो सकता है? कीमतें घट जाएँगी तो इससे जो प्रोडक्टिव कॉस्ट होगी, प्रोडक्टिव यूनिट होगी, उपभोक्ता इकाई, उप, जो उत्पादक इकाई होगी, उसे अत्यधिक नुकसान होगा। इस चीज को रोकने के लिए सरकार क्या करती है? सरकार मीन्स आरबीआई, यहाँ पर सरकार मतलब आरबीआई। आरबीआई क्या करती है? डिफ्लेशन और स्फीति को कंट्रोल करने के लिए वो चीप मनी पॉलिसी अपनाती है। चीप मनी पॉलिसी अपनाने के अंतर्गत क्रेडिट या लोन सस्ते कर दिए जाते हैं, अर्थात उनका इंटरेस्ट कम कर दिया जाता है। अर्थात आरबीआई क्या करेगा? सीआरआर, एसएलआर इनको कम कर देगा। इनको कम कर इनको कम कर देने से बैंक के पास ज़्यादा पैसा होगा लोन देने के लिए और वो उस पर इंटरेस्ट रेट कम कर देगा। इंटरेस्ट रेट कम करने से क्या होगा? जो उत्पादक इकाइयाँ होंगी वो अपने प्रोडक्शन, क्योंकि कीमतें कम हैं तो उस लॉस से निपटने के लिए उन्हें अत्यधिक ऋण मिलेगा और उस ऋण को लेके कम कम ब्याज दरों पर ऋण लेके उस घाटे की भरपाई कर पाएँगी और अपने बिजनेस को एक्सपेंड करेंगे। कुल मिला के ये है। तो चीप मनी पॉलिसी अपनाता है, इसलिए केवल ए उत्तर हुआ प्रश्न अठहत्तर का।